हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel एक न्यू रेसिपी के साथ आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हम बनाएँगे hakka noodle. आप सबने होटल और रेस्टोरेंट में hakka noodle बहुत खाए होंगे। एक बार मेरे बताए हुए तरीके से इसको बना के ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो फिर चलिए दोस्तों, hakka noodle बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, यह है noodles. इसको मैंने पहले ही उबाल के इसमें का सारा पानी को छान लिया है और इसके साथ मैंने लिया है थोड़ा सा पत्ता गोभी, यह है प्याज, यह है शिमला मिर्ची, थोड़ा सा हरी मिर्ची और गाजर। इसको मैंने छोटा छोटा करके काट लिया है। अभी हम सबसे पहले लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा रिफाइन तेल और तेल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें एक एक करके सारा कटी हुई सब्जी को डाल देंगे। हमें सारे सब्जी को एक साथ डाल देना है। ये देखिए, मैंने एक एक करके सारे सब्जी को डाल दिया है। और सब्जी को डालने के बाद इसको अच्छी तरह से इसमें फ्राई कर लेंगे। लेकिन आप एक बात ध्यान रखें दोस्तों, इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, एकदम हल्का फ्राई करना है। इन हरी सब्जियों को अगर हम ज़्यादा फ्राई कर देते हैं, ये खाने का टाइम बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए, इसको जितना फ्राई होना था ये फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार। और नमक को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर। हमने ये नूडल में बहुत ही कम मसाला का यूज किया है। इसको अच्छी तरह से थोड़ी देर मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा उबाला हुआ noodles. चलिए हम इसमें noodles को डाल देते हैं। और ये देखिए, हमने सारा noodles को इसमें डाल दिया है। अभी हम इसको भी इसमें अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह आपको इसमें मिक्स कर लेना है। हमारा कढ़ाई थोड़ा छोटा है, इसलिए मिक्स करने में थोड़ा परेशानी हो रही है। आपके पास अगर घर में बड़ा कढ़ाई हो तो आप बड़ा कढ़ाई का यूज कर सकते हैं। ये देखिए, अब अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सोया सॉस। और सोया सॉस को डालने के बाद इसको फिर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमने इसमें टमाटो सॉस, चिली सॉस, कोई भी सॉस का यूज नहीं किया है, बस सोया सॉस का ही यूज किया है। ये noodles का रेसिपी बनाना बहुत ही सिंपल है। आप इसको घर में एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए दोस्तों, हमारा hakka noodle बन के रेडी हो गया है। अभी हम इसको गर्मा गर्म प्लेट में सर्व करेंगे। मैंने इसको जब घर में बना के सबको खिलाया तो सभी ने इसका बहुत तारीफ़ किया। इसीलिए मैं आपको फिर एक बार बोल रहा हूँ, मेरे बताए हुए तरीके से आज की ये hakka noodle recipe को आप बना के घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। और मेरा रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friends.